जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ काली माता से आमने सामने बात करने का अचूक उपाय। सिर्फ तीन दिन ये चार चीज़ का भोग लगाओ, माता खुद आएगी आपके पास। आपको माता को बुलाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। सिर्फ आपको क्या करना है, पाँच मिनट माता का बैठ के ध्यान करना है। जब ये चार चीज़ों का भोग आप अपने हाथों से माँ काली को अपने घर के अंदर लगाएंगे तो माता को तो आना ही आना है, उसे आने से कोई नहीं रोक सकता। क्योंकि जब आप माता काली का ये प्रिय भोग अपने हाथों से अपने घर में लगाएंगे तो माता आएगी आपके सामने। देखिए, माँ काली से जो भक्त बात करना चाहते हैं आमने सामने, तो वो ये उपाय ज़रूर करें। ये उपाय बहुत ही अचूक उपाय है, इसमें कोई कठिनाई नहीं है। बस आपको घर घर में करना है, बाहर जाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। कैसे कैसे करना है ये तो मैं आपको वीडियो में बताऊंगी बताऊंगी, लेकिन याद रखिएगा जब भी आप ये उपाय करेंगे तो उस तरीके से करेंगे जैसे मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी, पूरे उसी तरीके से आपको करना है। ये नहीं है कि आप आधा मेरा तरीका इस्तेमाल कर रहे हैं और आधा आप अपने गुरु का कर रहे हैं या अपने तरीके से कर रहे हैं, तो आपको इसका ज़ीरो परसेंट भी फ़ायदा नहीं होगा। फिर मुझे कमेंट करके मत कहना कि आपके इस उपाय से मुझे फ़ायदा नहीं हुआ। इसलिए कह रही हूँ जैसे मैं बता रही हूँ वैसे ही करना, उसके बाद आप मुझे वो कह देना जो कहना हूँ, लेकिन हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी दे देती हूँ। जब आप ये काली माता का अचूक उपाय करेंगे तो ये आपको सिर्फ तीन दिन करना है। चार चीज़ों का भोग अपने हाथों से अपने घर में माता काली को लगाना है, बाकी कुछ नहीं करना। फिर उसके बाद आप खुद देखना, पाँच मिनट का बैठ के ध्यान करना माँ काली का, और आपके माँ काली सामने आकर दिखेगी। मतलब माता काली आपके पास खुद ही आए करेगी, आपको बुलाने की भी ज़रूरत नहीं होगी, इतनी मैं आपको गारंटी दे देती हूँ। तो मैं आपको सब कुछ वीडियो के माध्यम से बताऊंगी। बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो हमारे चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। सबसे पहले देखिए, तीन दिन आपको इस उपाय को करना है, ठीक है। तीन दिन का समय आपको कैसे भी करके इस उपाय के लिए निकालना पड़ेगा। अभी चाहे आप बिजनेस करते हो या कहीं जॉब करते हो, कुछ भी करते हो, तो तीन दिन तो आपको इस उपाय के लिए निकालने पड़ेंगे। लेकिन याद रखिएगा, इस उपाय को करने के लिए आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे चार चीज़ों का भोग आपको अपने घर में माता को लगाना है तीन दिन तक लगातार। तीन दिन तक अगर आप माता को यही भोग लगाते हैं तो माँ काली आपके पास खुद आएगी।
सबसे पहली चीज़ आपको एक सूखा गोला लेना है और जैसे सामने स्क्रीन पे आपको सूखा गोला कटा हुआ दिख रहा है ऊपर से, ऐसे ही सूखे गोले को आपको चक्कू से ऊपर से काट लेना है। काटने के बाद उसमें आपको दो चम्मच डालना है देसी घी। देसी घी का दो चम्मच डालना है और पाँच तरह के ड्राई फ्रूट आपको लेने हैं, मतलब कि जैसे काजू, किशमिश, बादाम, पिस्ता, ठीक है, ये जो ड्राई फ्रूट होते हैं इनमें से पांच चीज़ें आपको लेनी है और एक एक चीज़ें आपको सूखे गोले में डाल देनी है। उसके बाद आपको एक लेना है पान का पत्ता, जो आपको सूखे गोले में डालना है। अगर पान का पत्ता मिल जाए तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर पूरा पान बना बनाया ही मिल जाए तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये सब चीज़ें डालने के बाद ऊपर से आपको दो हरी इलायची डाल देनी है और साथ में आपको एक बतासा, दो लौंग फूल वाली माँ काली के नाम से सूखे गोले के अंदर आपको डाल देना है। अब जैसे ही समझ लीजिए आप सूखे गोले में एक एक करके ये सारी चीज़ें डालते रहेंगे। बाद में आपको सूखे गोले को जो आपने ऊपर से काटा है, जो ऊपर का हिस्सा है उसका आपको वैसे ही जोड़ देना है जैसे सूखा गोला जुड़ा हुआ आता है, है ना, वैसे ही आपको ऊपर से उसे लगा देना है। लगाने के बाद आपको कलावा लेना है, मोली जिसे कहते हैं। कलावे से आप लोगों को सूखे गोले को बांध लेना है, दोनों तरफ से बांधना है। जैसे आपको सूखा गोला इस तरीके से दिख रहा है, एक तो आपको इस तरफ से सीधी तरफ से बांधना है और पीछे आपको आगे की तरफ से बांधना है। जैसे क्रॉस होता है ऐसे ही आपको सात बार कलावे से सूखे गोले को बांध लेना है। इस तरीके से बांधना कि जो चीज़ें आपने इसमें डाली हैं ये चीज़ें बाहर ना निकले, गिरे ना, ठीक है। अब आपने इसे कलावे से बांध दिया है। बांधने के बाद आपको क्या करना है, अपने घर में रात करेक्ट ग्यारह बजे, याद रखिएगा कि जो समय है सबसे ज़्यादा मेन है, समय आपको एक ही रखना है ग्यारह बजे का। बारह बजे भी आप कर सकते हैं, लेकिन दो समय है ग्यारह बारह, दोनों में से किसी भी समय, जो समय आप करेंगे तो तीन दिन तक आपको लगातार इसी समय पे माता को भोग देना पड़ेगा। इस चीज़ का पहले ही ध्यान रख लीजिएगा। सबसे पहले आपके घर में हवन कुंड हो या मट्टी का कोई खप्पर हो, उसके अंदर तीन से चार आपको बड़े-बड़े कपूर जला लेने हैं। कपूर जला के माँ काली के नाम से ये महाभोग आपको देना है और माता को अपने सामने प्रकट करना है। माता से बोलना है, हे माता काली मेरे सामने प्रकट हो और मुझे अपने साक्षात रूप में दर्शन दे माता, और मैं तुझसे बात करना चाहता हूँ, मेरी परेशानी का हल निकाल।
ठीक है, बस इतना आपको ये शब्द बोल देना है। उसके बाद माता को सूखा गोला भोग में दे देना है। और समय याद रखिएगा, दोबारा से बता रही हूँ, जिस समय पे आप इसकी जब उपाय की शुरुआत करेंगे, अचूक उपाय जो मैंने बताया है, जिस समय पे आप माता काली को भोग दे रहे हैं तो आपको तीन दिन तक लगातार उसी समय पे देना है। समय आपका आगे पीछे नहीं होना चाहिए। जैसे मैंने दो समय बताए हैं, रात्रि ग्यारह बजे और रात्रि बारह बजे। बस ये भोग दे दो, उसके बाद अपना मुँह हाथ धो के सो जाओ। फिर उसके बाद देखो तीन दिन तक ही आपको करना है। तीन दिन के बाद पाँच मिनट का समय निकाल के माता का ध्यान करना। उसके बाद देखना कि माता आपके पास खुद ही आने लगेगी और आपसे बात भी करेगी। तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है और आपकी समझ में भी आ ही गया होगा। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की मनोकामना पूरी करें।